जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? स्वागत है आप सभी का Topper Galaxy यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस video mein class 12th सामान्य हिंदी UP Board Exam 2025 के लिए वायरल प्रश्न लेकर आ चुके हैं। तो भाई वायरल प्रश्न है, ऐसा ही पेपर आपके 2025 Board Exam में देखने को मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हो 2025 Board Exam के लिए सामान्य हिंदी का पेपर है ये। आप लोग यहाँ पर पूरी की पूरी चीजें देख सकते हो। 302 जेड आई कोड का है, है ना। ये आपका विषय कोड होता है। यहाँ पर आपका 100 का पूर्णांक होता है। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट 3 घंटे 15 मिनट समय मिलता है इसको पूरा करने के लिए। 15 मिनट जो परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है, इसमें आपको ध्यान रखना है कि पेपर को आपको ध्यान से पढ़ना है। इससे होगा ये कि आप लोग पेपर को अच्छे से एनालाइज कर पाओगे और आराम से प्रेजेंटेशन कर पाओगे, हड़बड़ाहट नहीं होगी। तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये भी पता चलेगा कौन सा प्रश्न पहले करना है, कौन सा बाद में करना है, है ना, ये सारी चीज़ें। उसके बाद यहाँ पर यह पेपर जो होता है ना मेरी दोस्त मेरी जान, वो होता है खंड का और ख में विभाजित। खंड का जो होता है ये आपका 50 अंक का होता है और खंड खा भी 50 अंक का होता है। टोटल मिलाकर के आपको 100 मार्क्स मिलते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पर चलिए सॉल्व करते हैं। सबसे पहले 10 नंबर के बहुविकल्पी प्रश्न आते हैं। तो 5 नंबर का शुरू में हिंदी गद्य का इतिहास, 5 नंबर का हिंदी पद्य का इतिहास, यानी गद्य और पद्य से एक एक नंबर के बहुविकल्पी प्रश्न टोटल 10 आते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना नहीं है। जल्दी जल्दी बता रहा हूँ, बिल्लेसुर बकरिया याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे है निम्नलिखित में से आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखा निबंध है। तो यहाँ पर तुम चंदन हम पानी, श्री विद्या निवास मिश्र जी का ये होगा नहीं। राष्ट्र का स्वरूप आपको पता होगा वासुदेव शरण अग्रवाल, अशोक के पुल हजारी प्रसाद द्विवेदी, तो आपका ये सही हो जाएगा, है ना। कविता क्या है, ठीक है, भले आए या ना आए, इनमें से हमने पता लगा लिया। उसके बाद हमारा आगे आता है यहाँ पर ग नंबर क्या कहता है, अजात शत्रु रचना की विधा है। तो अजात शत्रु की रचना की जो विधा है वो क्या हो जाएगी, नाटक। चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, अजात शत्रु, ध्रुव स्वामिनी, कामना, राजश्री, ये सभी नाटक जयशंकर प्रसाद के यहाँ कहानी है। प्रतिध्वनि छाया, इंद्रजाल, आकाशदीप, इनकी प्रमुख जो उपन्यास हैं, है ना। तितली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उपन्यास। आगे बढ़ते हैं, घ नंबर आपका कहता है अज्ञेय की रचना है। तो अज्ञेय की रचना याद रखना, शेखर एक जीवनी है। और यह एक किस विधा की रचना है, जल्दी से बताना, शेखर एक जीवनी किस विधा की रचना है। तो ये जो है दोस्तों उपन्यास विधा की रचना है, ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आगे आपका आता है यहाँ पर क्या आता है, यहाँ पर बहादुर कहानी के लेखक हैं। देख रहे हो ना भाई, आपके पाठ्य पुस्तक से ही पूछ रहे हैं ज़्यादातर। तो बहादुर कहानी के लेखक अमरकांत हो जाएंगे, क्योंकि आपको पता होगा फणीश्वर नाथ रेणु जी की पंचलाइट हो जाती है, जैनेन्द्र कुमार जी की क्या हो जाती है, आप लोग मुझे कमेंट करना, शिवानी जी की लाठी हो जाती है, और जैनेन्द्र कुमार जी की हो जाती है ध्रुव यात्रा। ठीक है, क्या हो जाती है, ध्रुव यात्रा।
तो ये आपको ध्यान रखना, चार कहानियां आपको पढ़नी होती हैं और पाँच नंबर का आपको लॉन्ग क्वेश्चन भी लिखना पड़ेगा, आगे आपको मिलेगा। दूसरा आपका आता है यहाँ पर देखो, ये हिंदी पद्य का इतिहास, पांच अंक इधर प्रश्न है, पांच प्रश्न। रामधारी सिंह दिनकर प्रमुख कवि हैं, तो रामधारी सिंह दिनकर जी जो है प्रमुख कवि किस काव्यधारा के, ये होगा नहीं, निर्गुण सगुण ये सब नहीं होगा। इन दोनों में से कोई एक है तो आप मुझे कमेंट करके बताना। और हाँ, इस पेपर को आप लोग पूरा का पूरा डाउनलोड करना चाहते हो, साथ में मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, इस पेपर को लेके बैठ जाओ, तीन घंटे में किसी भी कॉपी में सॉल्व करने की कोशिश करो, देखो कितने प्रश्न आप सॉल्व कर सकते हो, कितने अच्छे से सोच सकते हो, अपने से बना कर लिख सकते हो। इससे क्या होगा, आप टाइम मैनेजमेंट सीखोगे, Board Exam में जाओगे हर हड़बड़ी नहीं होगी, आपको कॉन्फिडेंस रहेगा। नाइन्टी नाइन फोड़ के आना है। और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, नाइन्टी नाइन अगर आप फोड़ना चाहते हो तो मुझे याद आ गया कि हाँ जी, मैंने एक नाइन्टी नाइन रुपीज़ में केवल नाइन्टी नाइन इसीलिए ले रहा हूँ कि नाइन्टी नाइन नंबर आपका विकास भैया वादे के साथ कैसा दिलाएगा। हिंदी स्पेशल बैच है, डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का लिंक भी मिल जाएगा, या लर्न मंत्रा एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ से आपको देखने को मिलेगा हिंदी स्पेशल बैच, उसको आप लोग ज्वाइन कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट है। मैं कह दूँ ना कि भाई देखो, इसका जो प्राइस आप देखोगे, मैंने फाइव हंड्रेड करवाया था टीम ने, ठीक है, फाइव हंड्रेड से उतार के मैंने कहा नहीं यार, बच्चे सभी नहीं ले पाएंगे, सभी बच्चों को नाइन्टी नाइन दिलाना है, तो मैंने केवल नाइन्टी नाइन कर दिया भाई, इतना सिंपल। और मैं आपको बता दूं, मेरी जिम्मेदारी केवल इतनी है कि हिंदी में नाइन्टी नाइन परसेंट इत्तू सा पढ़ा के इतने नंबर दिला दूं बस, ठीक है। तो आप लोग ज्वाइन हो सकते हो, उसी में आपको ये पेपर भी मिल जाएगा, डाउनलोड करके आराम से एंजॉय कर सकते हो। तो यहाँ पर आपका आता है खा नंबर, बिहारी की रचनाओं का छंद है। तो बिहारी की जो रचनाएं हैं वो कौन सी हो जाएंगी, तो यहाँ पर आपका है दोहा छंद में इन्होंने रचना की है, और दोहा का उल्टा होता है सोरठा, तो सोरठा छंद में भी इन्होंने रचनाएं की हैं। और इनकी भाषा कौन सी हो जाती है आप लोग मुझे बताना, बिहारी लाल जी की भाषा कौन सी हो जाती है, तो इनकी ब्रज भाषा हो जाती है। उसके बाद यहाँ पर आंसू रचना है, मैंने बताया ना, झरना लहर आंसू जयशंकर प्रसाद, ठीक है। किस विधा की रचना है कमेंट करके बता देना। आगे आपका आता है, आगे क्या आता है यहाँ पर घ नंबर, ठीक है, छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, कथन है किसका है, डॉक्टर नागेंद्र का, याद रख लेना। आगे बढ़ते हैं, आगे आपका क्या आता है यहाँ पर, ठीक है, कभी कभी ये पता नहीं क्या करने लगता है बोर्ड। उसके बाद आपका आता है अंगा नंबर लास्ट, दूर, दूसरा सप्तक का प्रकाशन कब हुआ, तो दूसरा सप्तक का जो प्रकाशन हुआ उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। लेकिन एक प्रश्न और आता है, तार सप्तक या फिर प्रथम सप्तक, प्रथम या तार सप्तक, इसका प्रकाशन वर्ष पूछ ले तो याद रख लेना उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में हुआ था। और मैं आपको अभी से गारंटी के साथ कहता हूँ, ये प्रश्न आना है Board Exam में, ये क्लिप काट करके मैं आपको भेजूंगा, फिर फिर आप पछताओगे एग्जाम देने के बाद, इसलिए बोल रहा हूँ जो उसको मानो मेरी बात, इस प्रश्न को तैयार करो। तार सप्तक, प्रथम सप्तक, तीसरा सप्तक, चौथा सप्तक, ये सभी प्रकाशन जो है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि औध जी ने किया था। ऐसे भी पूछ सकता है कि हरि औध का पूरा नाम क्या है, तो अयोध्या सिंह उपाध्याय है, ठीक है, ये भी याद रखना है। अब यहाँ पर इन्होंने टोटल चार सप्तक प्रकाशन किए थे।
और दो सप्तक किस वर्ष में प्रकाशित हुए थे उसको याद कर सकते हो। आगे है आपका तीसरे नंबर का क्वेश्चन, दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। भाई पाँच गुणे दो यानी दस नंबर की फ्री में मिलते हैं, मैं आपको बता चुका हूं बार बार। किस चैप्टर से आप लोग पहचानिए जल्दी से। देखिए यहाँ पर है ना, अतएव राष्ट्र, राष्ट्र मिल गया। अब राष्ट्र का मतलब राष्ट्र का स्वरूप, लेखक का नाम वासुदेव शरण अग्रवाल, ये आपका दो नंबर पक्का हो गया। उसके बाद यहाँ पर आता है रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। पृथ्वी पर निवास करने वाले जनों का विस्तार अनंत है। देखो दो लाइन है, चार लाइन कर दो, व्याख्या का आपको दो नंबर मिल ही जाएगा। किस हिसाब से आपको पेपर कठिन लग रहा है। पृथ्वी पर निवास करने वाले जनों का विस्तार अनंत है, नहीं पृथ्वी पर रहने वाले प्रत्येक जीव, हर एक जीव अपना अपना विकास करते रहते हैं, उनका विकास जो है वो अनंत है, जिसका कोई अंत नहीं है ना, अनंत उसी को बोलते हैं। इसी तरीके से बना बना के आपको करना है। और वो सभी जीव जहाँ जहाँ पर रह रहे हैं वहाँ पर उनको कुछ एक भाग में बांटा गया है। वो क्या है, वो कहीं ना कहीं नगर में रह रहे हैं या फिर जनपद में रह रहे हैं या फिर पुर में रह रहे हैं। जनपद से छोटा जो है वो पुर कहलाता है और पुर से भी छोटा गांव, जो आज के समय में बोला जाता है, मतलब ग्राम सभा जो लगती है आपकी, वही आप कह लो पुर। उसके बाद गांव हो गया, फिर उसके बाद आपका जंगल, फिर आपका पर्वत, ये सभी मतलब इस आते हैं गाँवों में, है ना। तो यहाँ पर इसमें बांटा गया है। जनपद का मतलब होता है जिला, नगर का मतलब होता है प्रदेश। उसके बाद आप कह लो आगे, आगे आपका क्या आता है यहाँ पर, ये आपका हो गया रेखांकित अंश की व्याख्या भी हो गई। दो नंबर आपका इसका ले लो, कैसे, समान अधिकार का भागी कौन है, समान अधिकार का भागी कौन है, जो मातृभूमि के साथ जुड़ा है वह समान अधिकार का भागी है। ये देखो तो यहाँ पर आपका हो जाएगा जो समान अधिकार का भागी है जो मातृभूमि से जुड़ा है, तो दो नंबर आपका ये भी पक्का हो गया। उसके बाद आपका आता है पृथ्वी पर किसका विस्तार अनंत है, जनों यानी लोगों का विस्तार अनंत है, तो यहाँ पर आप लिखोगे जन का विस्तार अनंत है। तो यहाँ पर आपका यहाँ पर हो गया पूरा का पूरा, समझ रहे हो ना विनोद। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे आपका आता है अनंत और जनपद का अर्थ। अनंत का मतलब जिसका कोई अंत ना हो, जनपद का मतलब बताया ही जिला। उसके बाद अथवा में भी देगा भाषा का सीधा संबंध है ना, आ, क्या है, ठीक है, तो ये हो गया आपका, ठीक है, माता सब पुत्रों। यहाँ पर आपका आता है यदि यह नवीनीकरण सिर्फ कुछ पंडितों की आचार्यों की दिमागी कसरती बनी रहे तो भाषा गतिशील नहीं हो सकती, यानी ये भाषा के बारे में है। तो एक चैप्टर आपने पढ़ा होगा भाषा है ना और आधुनिकता, तो जल्दी से बताना आपने पढ़ा है या नहीं, किसकी रचना है, आप लोग मुझे कमेंट करना, देखता हूँ कितने बच्चे आंसर देंगे। भाषा और आधुनिकता, ये दो नंबर आपका पक्का हो गया। उसके बाद आपका रेखांकित अंश की व्याख्या होगी। रेखांकित अंश की व्याख्या बना बनाकर ही करना है मेरी जान, काहे टेंशन ले रहे हो। भाषा का सीधा संबंध किससे है, भाषा का सीधा संबंध किससे है, यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा आंसर इसी में, ठीक है। तो यहाँ पर आ, प्रयोग से है, ये देखो प्रयोग और जनता से है भाषा का सीधा संबंध। उसके बाद आपका आता है, ये भी दो नंबर पक्का हो गया। यूरोपीय देशों में शब्द प्रेषण के कौन कौन से माध्यम हैं, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा कौन कौन से माध्यम हो जाएंगे, जल्दी से आप लोग कमेंट करिए, ठीक है। तो यहाँ पर श्रव्य माध्यम, ये श्रव्य दृश्य विधान वैज्ञानिक कथा साहित्य, ये हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, यूरोपीय देशों में ये भी हो गया। कुठाराघात का मतलब कुल्हाड़ी से किया गया आघात, और प्रेषण का मतलब संदेशवाहक, संदेश भेजने वाला कह लो, तो ये हो जाता है प्रेषण, कोई भी चीज़ प्रेस, प्रेषित करना, है ना, ये हो गया आपका। उसके बाद आपका आता है चौथा, ये आपका पद्य से आता है, ये भी आपके दस नंबर फ्री में मिलते हैं। कैसे बताता हूँ, एक कॉन्टेक्स्ट पता हो बस, कैसे इसको कैसे सॉल्व करोगे, आपको कठिन लग रहा है, मैं बताता हूँ। निज जन्म जन्म में सुने जीव यह मेरा धिक्कार, उसे था महास्वार्थ ने घेरा, सौ बार धन्य वह एक लाल की माई, जिसने जन, जिस जननी ने है जना भरत सा भाई, पागल सी प्रभु के साथ सभा चिल्लाई, है ना, सौ बार धन्य वह एक लाल की माई। अब यहाँ पर भरत आ गए। अब आप एक चीज पकड़े, भरत से आपको याद आ जाएंगे भैया भगवान श्री राम, राम से याद आ जाएंगी उनके सभी चीजें। तो यहाँ पर आपको आ जाएगा एक नाम याद, कैकेयी, जिन्होंने भगवान श्री राम को वनों में भेज दिया था। ये एक श्राप था, कैकेयी श्री राम जी को बहुत प्रेम करती थी, लेकिन होता है ना कि भाई कुछ चीज़ें होती हैं जो अच्छे के लिए होती हैं। अगर भगवान श्री राम जंगल ना जाते तो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ना कहलाते। इसलिए घर की सुख सुविधाओं को छोड़ करके जो व्यक्ति आगे आगे आप भी पढ़ाई करने जाओगे तो बेहतर व्यक्ति बन के आओगे, इसी तरीके से होता है। तो भगवान श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम कहलाए, रावण का वध किया, तीनों लोकों में उनका पूरा का पूरा डंका बजा। क्यों बजा? क्योंकि कैकेयी ने उनको वनवास भेज दिया था। तो देख सकते हो ना, कैकेयी ने बहुत अच्छा काम किया था भगवान श्री राम के लिए एक प्रकार से। अब यहाँ पर क्या हुआ, ये पूरा समझो, निज जन्म जन्म में सुने जीव मेरा, ये दोनों वाक्य जो है, ये दोनों वाक्य कैकेयी बोल रही हैं। अब इसमें से आपको चैप्टर का नाम याद आ रहा होगा, कैकेयी का अनुताप। अनुताप का मतलब होता है पछतावा, ठीक है। तो कैकेयी जी पछतावा कर रही हैं, भगवान श्री राम को वन में भेजने के बाद, वनवास करवाने के बाद पछतावा कर रही हैं। जब जनक जी की भी मृत्यु हो जाती है, है ना, भरत जी जो है राजगद्दी स्वीकार नहीं करते हैं, जब वापस आते हैं उनको खरी खोटी सुनाते हैं कि हे माता आपने ये क्या किया। तो इस तरीके से कैकेयी फिर पछतावा कर रहे हैं कि नहीं, जन्म जन्म में सुने जीव यह मेरा। कॉन्टेक्स्ट पता चला कि भाई जन्म जन्मांतरों तक के जीव, हर एक जीव मेरी इस बात को गांठ बांध के सुन ले। क्या सुन ले भैया, धिक्कार उसेता महास्वार्थ ने घेरा, मैं वही पापिनी वही अभागिन कैकेयी हूँ जिसको धिक्कार है, ठीक है, जिसको महास्वार्थ ने घेर लिया था, स्वार्थ ने घेर लिया था। देख रहे हो ना, आपके ये दो नंबर पक्के हो जाएंगे और रेखांकित अंश की व्याख्या भी आपकी पक्की हो गई। तो दो नंबर, दो नंबर। उसके बाद कैकेयी स्वयं को धिक्कारती हुई क्या कहती हैं, जन्म जन्मांतरों के जीव को संबोधित करती हुई कहती हैं कि मैं वही अभी अभागिनी जो महास्वार्थी बन गई थी। यही चीज़ हो गई। दो नंबर आप बनाकर लिखोगे भी तो कुछ भी अलग आप कर दोगे, दो नंबर मिल गया। उसके बाद कैकेयी के प्रायश्चित के बाद श्री राम उनसे क्या कहते हैं, तो कैकेयी के प्रायश्चित के बाद श्री राम उनसे यही कहते हैं कि हे माता, आप इतना पछतावा क्यों कर रही हैं, आपने तो मुझको जन भरत जैसा भाई दिया है, जन्म जन्म में चुने हुआ तो कैकेयी बोली, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, जिस जननी ने है जना भरत सा भाई, ये भगवान श्री राम बोल रहे हैं, है ना। ये देखो, तो ये भगवान श्री राम बोल रहे हैं, तो ये आपका हो गया यहाँ से दो नंबर आपका ये भी पक्का हो गया। उसके बाद प्रभु के प्रभु राम के साथ कैकेयी के अपराध का अपमार्जन करते हुए सभा क्या चिल्ला उठी, वही कि भाई जो भगवान श्री राम बोले वही सभा भी बोलने लगी, हे माता आप पछतावा मत करो, है ना, क्योंकि आपने, आप एक महान हो, क्योंकि आपने भरत जैसा भाई को श्री राम जी को दिया है। ये चीज़ भी सभा बोल रही है। अब इसका अर्थ मुझे बताना, दीप कच्छप में कौन सा अलंकार है, दीप कच्छप में कौन सा लाभ का, दीप के जैसा कच्छप आप कह लो, तो यहाँ पर तुलना हो रही है तो उपमा अलंकार हो सकता है, रूपक, उत्प्रेक्षा, इन तीनों में से बताना कौन सा हो जाएगा। उसके बाद आपका अथवा आता है, अथवा आपका कौन तुम संस्कृति जल, ये देखो श्रद्धा मनुष्य आ गया, आप इसको करना, जयशंकर प्रसाद का है, ठीक है, अपने से कर लेना। अब उसके बाद देखो ये अथवा में भी है तो कोई टेंशन ही नहीं है ना, जो आपको अच्छे से आ रहा है उसको कर लेना है। उसके बाद आपका पांचवें नंबर का इंपॉर्टेंट आता है भाई, पांचवें का मतलब पाँच नंबर, तीन नंबर आपको साहित्यिक परिचय लिखने के लिए, दो नंबर आपको उनकी रचना लिखने के लिए मिलेगा। ये हिंदी गद्य का है, यानी लेखक परिचय लिखना है आपको। तो यहाँ पर आपका आता है वासुदेव शरण अग्रवाल, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रोजी सुंदर रेड्डी, एपीजे अब्दुल कलाम, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। तो ये सभी आपको साहित्यिक परिचय तैयार करनी, इंपॉर्टेंट बताए दे रहा हूँ, वासुदेव शरण अग्रवाल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, ये चारों तैयार कर लो। आपका विकास भैया अभी से बोल रहा है, पाँच नंबर तुम लेके जाना। और ये सभी चीज़ मैं तैयारी करवा रहा हूँ, पीडीएफ फॉर्म भी अवेलेबल करवा रहा हूँ। लर्न मंत्रा एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है, वहाँ पर आपको हिंदी स्पेशल बैच मिल जाएगा, उसमें ज्वाइन हो जाना है। उसके बाद आपका यहाँ पर आता है निम्नलिखित में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उसकी एक कृति का उल्लेख करना है, पाँच नंबर, तीन नंबर साहित्यिक परिचय का, दो नंबर रचनाओं का। यहाँ पर महादेवी वर्मा, रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना, पाँच नंबर लेके चले जाना। उसके बाद यहाँ पर आता है ये देखो कथा साहित्य नहीं हिंदी कहानी कह लो, तो कहानी में आपका पंच लाइट अथवा बहादुर कहानी का सारांश अपने शब्दों में लिखिए, आपको लिखना है, या फिर ध्रुव यात्रा अथवा बहादुर कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए। अब मुझे बताना ध्रुव यात्रा के लेखक कौन है, है ना, लाठी के लेखक कौन है, ये आपको याद रखना है। पंचलाइट के लेखक कौन है, ठीक है, बहादुर कहानी के लेखक कौन है। अभी आपने पीछे पढ़ा अमरकांत बहादुर के, पंचलाइट और ध्रुव यात्रा के जैनेन्द्र कुमार, पंचलाइट के कौन हो जाएंगे मुझे कमेंट कर देना, मैं देखता हूँ कितने बच्चे देखते हैं। और ये सभी कहानियों का सारांश हर एक चीज़ में प्रोवाइड कर दूंगा पीडीएफ फॉर्म में, है ना, हिंदी स्पेशल बैच में, तो आपको टेंशन तो एकदम नहीं लेना है भाई। मेरा उद्देश्य केवल बच्चों को पढ़ाना है। 99 बिना एडवर्टाइजमेंट के आपको मिलेगा, इसमें बहुत ज़्यादा इस समय यूट्यूब में एडवर्टाइजमेंट आ रहे हैं, तो 99 जब आप ज्वाइन करोगे इसमें आपको लाइव क्लासेस भी मिल जाएंगी, पीडीएफ भी मिल जाएंगे, अपलोडेड क्लास भी मिल जाएगी, इंपॉर्टेंट भी मिलेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट भी मिलेंगे, पेपर भी मिलेंगे। काहे टेंशन ले रहे हो, कोई देगा आप बताओ मुझको। इसकी प्राइस भाई 500 थी, मात्र आज के लिए मैंने 99 कर दिए। जा करके एप्लीकेशन में डाउनलोड कर लेना, 99 में आप लोग जुड़ जाना। प्री बुकिंग हो रही है, एक तारीख से के बाद प्राइस 500 हो जाएगी। अभी मैं प्री बुकिंग कर रहा हूँ, देखता हूँ कितने बच्चे ज्वाइन कर पाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आता है हमारा स्वपठित खंडकाव्य। तो स्वपठित खंडकाव्य आपको तैयार करना है यहाँ पर, ठीक। खंडकाव्य अपने जिले के अनुसार तैयार करना, क्योंकि ये तो आपका भैया नहीं बता पाएगा, आप आपके जिले के अनुसार होता है ना। मैं क्या जानूं कि आप किस जिले से पढ़ रहे हो, है ना। उसके बाद आपका आता है आठवें का, का दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है, सात नंबर। भाई सात नंबर ये आपके ना, ये भी फ्री जैसे मिल रहे हैं, इसमें आपके नंबर नहीं कटेंगे। दो नंबर इसका केवल पाठ का नाम लिखना है, पाँच नंबर का अनुवाद करना है, ठीक है। तो अनुवाद आपको लिख लिख करके सीखना है, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपका एक आता है श्लोक का, ठीक है, ये भी पाँच नंबर का आता है, सात नंबर का, यानी चौदह नंबर का टोटल हो जाता है। अनुवाद करना ही संस्कृत का तो बहुत बड़ा नंबर है, तो अनुवाद करना सीख लो। ये सभी अनुवाद पीडीएफ फॉर्म में मैं लिख दूंगा आसान भाषा में, तो आप लोग उसको एक बार पढ़ लोगे, आपको अनुवाद आराम से तैयार हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा आता है सबसे इंपॉर्टेंट नौवें का, मुहावरों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करना है। दो नंबर मिलेगा, चार रहेंगे, चार में से किसी एक को करना है। अपना उल्लू सीधा करना, इसका अर्थ बता रहा हूँ, अपना काम निकालना। ईद का चांद होना, बहुत दिनों बाद दिखाई पड़ना, काला अक्षर भैंस बराबर, अनपढ़ होना, कान पर जू न रेंगना, बेपरवाह या लापरवाह होना। अब यहाँ पर उल, अपना उल्लू सीधा करना, रमेश इतना स्वार्थी हो गया कि बस वह अपना उल्लू सीधा करता रहता है, बस कुछ भी लिख दो यार। ईद का चांद होना, भगवान श्री राम की जब से सरकारी नौकरी लगी, उनकी तो नहीं लगेगी ना, विकास की अपनी किसी की लिख दो। राहुल की जब से सरकारी नौकरी है, ऐसा लग रहा है मानो वो ईद का चांद हो गया, हो गया, ये हो गया। काला अक्षर भैंस बराबर, अरे यार तुम क्यों नौकर से पत्र पढ़वा रहे हो, उसके लिए तो काला अक्षर भैंस बराबर, ये चीज़ हो गया। कुछ भी आप लोग कह दो, इसको आप लोग मुझे बताना। दसवें का आपका आता है अपठित गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के आपको उत्तर देना है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, ये दो रहेंगे एक्चुअली में, देखो नीचे भी रहेगा ये, ठीक है, ये अथवा में, तो दो जिसमें आपको अच्छे से आंसर पकड़ में आ रहा हो उसको लिखना। सबसे पहले मैं बता दूं, पहला ही आ जाएगा क्योंकि ये सरल है, ये पाँच नंबर फ्री के हैं, इसी में आपको प्रश्न के उत्तर मिलेंगे, लिख देना। क्या इतना नहीं ढूंढ पाओगे, है ना। लेखक के अनुसार इच्छा लोभ आदि का क्या परिणाम होता है, इच्छा लोभ असंतोष लोभ आदि के कारण मनुष्य आगे बढ़ने को प्रेरित तो जरूर होता है, लेकिन उसका क्या परिणाम होता है यह आप देखोगे, समाज में शोषण, कुटिलता, अत्याचार, भोगवृत्ति एवं अशांति का माहौल बन जाता है। हो गया। उसके बाद यहाँ पर आपका आता है, ये आपका क्लियर हो गया। आदर्शों की रक्षा के लिए सत्पुरुष को क्या करना चाहिए, तो यहाँ पर आप लोग ढूंढ लेना, सत्पुरुष उज्जवल भविष्य के लिए योजना बनाकर प्रयत्न करते, ये आपका हो गया। आदर्शों को, है ना, सत्पुरुष को शोभा नहीं देता, ये यहीं से आपको मिलेगा, देख रहे हो ना, ये भी आपका हो गया। इच्छाओं का उत्तर ढूंढ लेना यार, ठीक है, टाइम लगेगा तो ये ढूंढोगे। उसके बाद मैं यहाँ पर बड़े बड़े सॉल्व करवा रहा हूँ। ग्यारह नंबर है आपका, निम्नलिखित शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके लिखना है। अनिष्ट और अनिष्ट, अनिष्ट मतलब बुरा और अनिष्ट मतलब निष्ठा रहित, यही आपका हो जाएगा। मात्र और मात्र, मात्र मतलब केवल और मात्र मतलब माता, कहाँ है केवल और माता, ठीक है। उसके बाद निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ आपको लिखना है। तात, तात मतलब होता है पिता, जनक, है ना, ये हो गया। सुरभि, जल्दी से बताना किन्हीं दो का ही लिखना है, शिखा। तो जल्दी से आप लोगों को बताना है, मैं देखता हूँ कितने बच्चे यहाँ पर आ, सही आंसर दे पाते हैं, ठीक है। वैसे मैं आपको बताऊंगा, तो यहाँ पर मैंने लिख कर भी रखा है, ठीक है। तात का मतलब क्या होता है, आदरणीय व्यक्ति कोई हो जिसको बोलते हैं तात, है ना, या फिर पूज्य जनक, पूज्य व्यक्ति कोई हो, या फिर आप सुरभि, सुरभि का मतलब क्या होता है, गाय, गाय भी बोला जाता है, या सुरभि का मतलब सुगंध भी बोला जाता है, सुंदर मनोरम या फिर खुशबू भी बोला जाता है। शिखा मतलब क्या होता है, शिखा मतलब होता है कोई एक चोटी होना, या फिर शिखा प्रकाश को भी बोलते हैं, जो लाइट आपके घर में आती प्रकाश होता है, उस शिखा को शिखर भी बोलते हैं। ये हो गया। मधु, मधु मतलब क्या होता है भैया, मधु मतलब शराब भी बोलते हैं यार, है ना, शहद भी बोलते हैं और शराब भी बोलते हैं, या फिर आकर्षक कुछ भी चीज़ हो उसको मधु बोल देते हैं। उसके बाद आपके आता है मधुबन, यानी आकर्षक वन होता है ना, मधुबन, कहाँ गए हो मधुबन। निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक सही शब्द का चयन करके लिखिए। तो आपको एक सही शब्द लिखना, जो कम बोलता हो भाई, जो कम बोलता हो, जो कम बोलता हो उसको बोलते हैं मितभाषी, है ना, यही हो जाएगा। जो बहुत बोलता हो, जो संवाद ना कर पाता हो, असंवादी बातूनी, जो बहुत बोलता हो, विवादी, जो विवाद करता हो, तो यही आपका हो जाएगा। देखो कितना सरल आ रहा है। जो बूढ़ा ना हो, अमर तो हो नहीं सकता जो बूढ़ा ना हो, है ना, अजर बोलते हैं उसको, अजर बोलते हैं, अनंत जिसका अंत ना हो, है ना। निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। मैंने अनेकों बार, ये तो आना ही आना है, अनेकों वाला आना है, अनेकों में अनेक लिख देना, बस आपका सही हो जाएगा। मैं अनेकों, अनेकों नहीं, मैं अनेक बार दिल्ली जा चुका हूँ, ये आपका सही हो जाएगा। सीता ने पुस्तक लिखी, क्योंकि सीता आपका क्या है, स्त्रीलिंग है, तो लिखा क्यों हो गई, लिखी होगी ना, स्त्रीलिंग होना चाहिए, ऑब्जेक्ट भी। गमला मेज में रखा है, गमला मेज के ऊपर रखा है, है ना, गमला मेज पर रखा है होना चाहिए, ऊपर होता है ना, में होता है अंदर। मैं महे मैं महेश को पढ़ाया हूँ, मैंने महेश को पढ़ाया है, है ये होना चाहिए, मैं महेश को पढ़ाया हूँ, ये क्या होता है। उसके बाद आपका ये देखो, करुण रस शांत रस, भाई करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है, यही शोक नामक विभाव अनुभाव, जब विभाव अनुभव संचारी भाव सहयोग करता है शोक, शोक नामक स्थायी भाव, तभी करुण रस की निष्पत्ति होती है। शांत रस का स्थायी भाव निर्वेद होता है, निर्वेद नामक स्थायी भाव जब विभाव अनुभाव एवं संचारी भाव सहयोग करता है तब शांत रस की निष्पत्ति होती है। शांति हमको तब मिलती है भाई जब हम किसी कीर्तन गान भगवान के पास वो सब करते हैं भाई, है ना, भक्ति करते हैं। तो ये बिल्कुल सरल दो नंबर आपका हो गया। करुण रस का आप लोग बताना, आप उदाहरण जल्दी से, ठीक है, शांत रस का भी बताना। आ, कबीरदास जी का आप दोहा सुनो यार, बहुत शांति मिलती है। मैं भाई रात को सोते समय सुनता हूँ और जागते समय सुनता हूँ। अनुप्रास अलंकार अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार लिखना है, जहाँ पर एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति हो वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे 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 क्या हो सकता है भाई, ये कैमरा जाने वाला है, मैं जल्दी जल्दी बता दूं, ठीक है। तो अनुप्रास अलंकार का उदाहरण, कनक कनक के सौ गुनी मादकता अधिकाय, जो खाए बौराए जो पाए बौराए, है ना, का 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 आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर ये आपका पत्र लेखन आता है, आप लोग कर ही लोगे, ये पत्र लेखन तो एकदम आसान है, है ना, एक ही भाषा लिखनी होती है, ठीक है, एक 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 तरीका होता है, उसी तरीके में आपको अपने शब्दों में लिखना होता है, ये आसान है। छः नंबर आपका।
उसके बाद आपको ये निबंध लिख देने हैं। हो गया आपका ये पूरा का पूरा हो गया। एक चीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस पूरे पेपर का सोल्यूशन चाहते हैं तो आप लोग लर्न मंत्रा से प्रहार बैच से जुड़ जाएं। प्रहार आपका है, उसी को मैंने बोला है हिंदी स्पेशल। क्या है? हिंदी स्पेशल बैच, ठीक है। तो हिंदी स्पेशल बैच, हिंदी में आपकी सामान्य हिंदी भी रहेगी और उसमें फोल्डर बना हुआ है सामान्य हिंदी या फिर आर्ट वाले जो है साहित्यिक हिंदी, दोनों हिंदी है। तो ये हिंदी मैंने केवल हिंदी नाम इसीलिए रखा है, तो ये ध्यान रखना है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। पीडीएफ वगैरह सब कुछ मिल जाएगा उसमें। लर्न मंत्र एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। चलो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और ये मेरे दोस्त का चैनल है, है ना, लर्न मंत्रा भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो, वो मेरा चैनल है। इस वैसे मैं आपको इसमें भी हिंदी पढ़ाता रहूँगा, ऐसे ही लाइक करना।